वहीं Electoral Bond को लेकर कांग्रेस नेता राहुल गांधी की ओर से बीजेपी पर आरोप लगाए जाने पर पहली बार केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने प्रतिक्रिया दी। राहुल गांधी ने इसे सबसे बड़ा हफ्ता वसूली रैकेट करार दिया था। इस पर Amit Shah ने कहा है कि राहुल गांधी को भी 1600 करोड़ रुपए Electoral Bond के जरिए मिले हैं। उन्हें बताना चाहिए कि इसे उन्होंने कहां से वसूला है। उन्होंने कहा कि Electoral Bond पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का वो सम्मान करते हैं। साथ ही कहा है कि चुनाव में ब्लैक मनी के प्रभाव को कम करने के लिए इसे लाया गया था। उन्होंने ये भी कहा कि इसमें सफलता भी मिली है। Amit Shah ने कहा कि 6000 करोड़ जो राहुल गांधी की घमंडिया गठबंधन को मिला है उसका हिसाब दें। जब बॉन्ड से जुड़ी सारी जानकारी सामने आएगी, सब घोषित हो जाएगा कि इंडिया अलायंस मुंह नहीं दिखा पाएगा। बीजेपी को मिले सबसे ज्यादा चंदे पर बोलते हुए Amit Shah ने कहा है कि ये मिथ्या है, हमें 6200 करोड़ रुपए मिला है, जबकि 6200 करोड़ रुपए से ज्यादा राहुल बाबा के नेतृत्व में चलने वाली इंडिया अलायंस को मिला है। हमारी 303 सीटें हैं और हमारी 17 राज्यों में सरकारें हैं, लेकिन इंडिया अलायंस की कितनी सीटें हैं?